gum है किसी के प्यार में में आगे एक बड़ा खुलासा होने वाला है। इसमें देखा जा सकता है कि कैसे ईशान भोसले प्रतिष्ठित भोसले इंस्टीट्यूट के एमडी हैं। यहाँ जब वह भविष्य के लिए रणनीति बना रहा होता है तो अचानक उसकी नज़र एक लापरवाह शिक्षक पर पड़ती है, जिसका बेटा खेलते खेलते लगभग गिर ही जाता है। इस तरह जब ईशान दौड़ता है और बच्चे को बचाता है तो यहाँ वह अपने बच्चे के प्रति इतनी लापरवाही बरतने के लिए मां पर बुरी तरह बरसता है। इसलिए इतना पर्याप्त नहीं है कि वह उसे झटके से नौकरी से निकाल दे और इससे महिला को अंदर तक झटका लगता है। ऋषि काका ईशान के पिता तुल्य हैं तो ईशान का एक भयानक अतीत है जिसमें उसकी मां ने उसे छोड़ दिया और उसे पूरी जिंदगी इसका खामियाजा भुगतना पड़ा। इस प्रकार वह बच्चे पैदा करने पर सवाल उठाते हैं जब माता पिता अपने बच्चों की देखभाल भी नहीं कर सकते। ऋषि काका ईशान को सांत्वना देते हैं और उसे उसके परिवार की याद दिलाते हैं जिसमें हर कोई उससे प्यार करता है। हालांकि जब वह अपनी मां से नफरत करता है और कभी पिता नहीं बनना चाहता, क्या सभी का उसके जीवन में प्रवेश कोई सकारात्मक बदलाव लाएगा?